जनजातीय क्षेत्र bharmour में केसर की खेती को बढ़ावा देने के लिए भले ही सरकार द्वारा कोई बड़ा कार्यक्रम नहीं चलाया गया हो, लेकिन इस खेती को बढ़ावा देने के लिए उपमंडल bharmour की ग्राम पंचायत देओल का एक सेवानिवृत्त कर्मचारी पिछले कई वर्षों से लगा हुआ है। उनका कहना है कि केसर का उत्पादन तो वो हर वर्ष कर लेते हैं, लेकिन उसे कहाँ बेचना है ये सबसे बड़ी चुनौती है। होली तहसील की ग्राम पंचायत देओल के ब्रह्मानंद शर्मा पिछले कई वर्षों से अपने खेतों में केसर की पैदावार कर रहे हैं, लेकिन उसे बेचने में उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। उनका कहना है कि ग्राम पंचायत देओल में केसर की बम्पर पैदावार की अपार संभावनाएं हैं और इसे अगर व्यावसायिक तौर पर किया जाता है तो हमारे क्षेत्र के लोग इसकी खेती कर अच्छी खासी आय अर्जित कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि जब वो जल शक्ति विभाग में कार्य करते थे तो उनका तबादला सलूणी क्षेत्र में कर दिया गया था, जो कि जम्मू कश्मीर की सीमा के साथ पड़ता था। उन्होंने वहीं पर इस खेती को करने की तकनीक सीखी है और आज वो सफलतापूर्वक इसकी खेती कर रहे हैं। उन्होंने सरकार से मांग की है कि केसर की खेती को बढ़ावा देने के लिए bharmour में कोई बड़ा कार्यक्रम चलाया जाए और इस खेती को तैयार कर कहां बेचा जाए, इसका भी मार्गदर्शन उन्हें किया जाए।
मेरा नाम ब्रह्मानंद है। मैं देओल ग्राम पंचायत देओल का रहने वाला हूँ। मैं आई से आई विभाग जल शक्ति विभाग में काम काम करता, रिटायरमेंट हो गया। उसके बाद मैंने एक ऐसी ऐसी खेती करना शुरू कर दी है। ये हमारे देओल में, देओल पंचायत में हो सकती है। विभाग से चाहे तो सब जगह इसको तैयार कर सकता है। और गरीब और आदमी के गवर्नमेंट इसकी मदद करे और सबसे अच्छी बात है। इस दिमाग में जब मैं I P H में काम करता था तब मेरे को उधर यहाँ से भेज दिया। उसके बाद मैंने देखा उधर जाकर ये केसर खेती है, मैंने सोचा मैं भी तैयार करता कैसे होती है और इधर आ गए आगे मैं सलूनी मंदिर के आगे से जम्मू के बाउंड्री पर था, उधर से मैं देख कर आया और इधर मैंने तैयार कर दी। उससे लगभग छः सात साल हो गए। और किसान का तो पूछते भाव तो भाव नहीं बताता, कोई कुछ नहीं बताता। भी इतनी मेहनत करने के क्या फ़ायदा हमें? कोई बोलते सोने का रेट है, कोई बोलते रेट नहीं है। क्या करना है इसको कोई पता नहीं है। और सुन देंगे जैसा रेट हो तो ठीक है, हम इसको तैयार करेंगे सब और बेच देंगे।